जय Hind friend, job search YouTube channel में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NDA group c की 2024 की बड़ी भर्ती के बारे में, जिसका आपका जो भर्ती प्रोसेस है वो 16 तारीख से स्टार्ट हो रहा है। काफ़ी बड़ी भर्ती है, इसमें काफ़ी कैंडिडेट को बुलाया गया है। आपके पुणे में ही एक जगह ही एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाली है। सभी के आपके Admit Card में इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, ये इंस्ट्रक्शन में आप खुद भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। डॉक्यूमेंट में क्या क्या लेके जाना है, मुख्य रूप से जो जो चीज़ें हैं मैं बताने वाला हूं। और एक जो किसके किसी का एप्लीकेशन फॉर्म में भरने में मिस्टेक हो गई और Admit Card में भी मिस्टेक आई है तो उसको क्या करना है वो भी बात करने वाले हैं। पहला ए पॉइंट आपको दिया गया कि कोई भी Bluetooth mobile watches electronic item आपके पास नहीं होना चाहिए एग्जाम के समय। दूसरी सबसे बड़ी बात दी गई है, टीए और डीए कोई भी आपको नहीं दिया जाएगा, मतलब न तो आपको आने जाने का कोई खर्चा दिया जाएगा, न कोई रहने की व्यवस्था की जाएगी। तो जो भी कैंडिडेट सोच रहे हैं कि वहाँ पे आर्मी द्वारा रहने की व्यवस्था की जाएगी तो आप भूल जाइए। जो भी कैंडिडेट अपने पैसे लेकर जाइए और आपको रूम परचेज करना होगा। काफ़ी मिलकर कैंडिडेट ये रूम एक साथ ले सकते हैं, जिससे आपकी कॉस्टिंग कम हो जाएगी। आपको रूम भी बताने वाला हूँ कि कहाँ पे ज़्यादा परफेक्ट रहेगा कि आप रूम लेंगे तो वहाँ पे सस्ता भी पड़ेगा और आपके जो कैंडिडेट के लिए पास भी रहेगा। तो ये सभी जानकारी लेंगे। बाकी की इसमें आप देख सकते हैं जो भी कैंडिडेट हैं पूरी डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाने हैं। जितने भी डॉक्यूमेंट आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय यूज किए हैं वो सभी डॉक्यूमेंट के साथ साथ एक चीज़ और आपको लेके जानी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपने ये जो एप्लीकेशन फॉर्म भरा था उस टाइम में जो आपकी एप्लीकेशन की प्रिंट निकली थी उस प्रिंट को आपको 100% साथ में लेकर जाना है। ये चीज़ आप बिल्कुल ओरिजिनल लेके जानी है। अपलोड की हुई जो भी है प्रिंट वो आप उस टाइम में आप, आपके साथ में लेके जानी है, जो Admit Card के साथ में आपको 100% ले जानी है। और ओरिजिनल सर्टिफिकेट, जितने भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट हैं वो साथ में ले जाने हैं। जितनी भी ओरिजिनल जो भी आपके टेंथ ट्वेल्थ जो भी आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगाया था तो वो, या आपने आधार कार्ड लगाया था तो वो, और साथ में आपका जो भी कास्ट सर्टिफिकेट है, ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है, ये सभी सर्टिफिकेट ओरिजिनल ले जाने हैं। और साथ में उसकी दो दो कॉपी आपको लेके जानी है सेल्फ अटेस्टेड की हुई, मतलब फोटोकॉपी आपको करानी है। वहाँ पे आपको परेशानी नहीं हो, इसके लिए बचने से लेकर आप एक जो भी कैंडिडेट है पहले से ही तीन चार फोटोकॉपी एक एक डॉक्यूमेंट की साथ में करवा कर लेके जाएँ। गलती से भी ज़्यादा मांग लिया तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। मिनिमम चार फोटोकॉपी सभी डॉक्यूमेंट की लेकर जाएं, चाहे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, ड्राइविंग लाइसेंस है। जो कैंडिडेट ये सोच रहे हैं कि आपका ड्राइविंग लाइसेंस मैंने बोला नहीं है, तो आप जो भी कैंडिडेट हैं इस बात को ध्यान में रखें। जो भी आपने टेंथ के बेस पे या, या ट्वेल्थ के बेस पे जो भी आपकी जो एग्ज़ाम हो रही है, जिसमें आपके जो रिक्वायरमेंट मांगी गई थी, चाहे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, एजुकेशन में सर्टिफिकेट है, या आपके जो जो भी आपका ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह है, तो ये सभी डिप्लोमा सर्टिफिकेट है, ये सभी सर्टिफिकेट आपको साथ में लेकर जाने हैं। किसी भी प्रकार का चाहे एजुकेशन सर्टिफिकेट है वो सभी ले जाने हैं और उसकी सभी की दो दो फोटोकॉपी, मतलब आपकी उसकी फ़ोटोकॉपी करवाकर उसको सेल्फ अटेस्टेड वहाँ पे भी कर सकते हैं और घर से भी करवा के लेके जा सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें आप ज़रूर करके लेके जाएं, नहीं तो वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी और वहाँ पे जो भी आपकी शॉप वगैरह होंगे वो डबल पैसे आपसे फ़ोटोकॉपी करने के लेंगे। तो ये जो भी ज़रूरी है जो आपके दिमाग में फिट करके चलें। जो भी यहाँ पे देख सकते हैं higher education certificate, degree certificate है, या स्टेटमेंट ऑफ मार्क्स है, मार्क्स का स्टेटमेंट किसी किसी स्टेट में अलग अलग आते हैं, या डेट ऑफ बर्थ है एंड एक्सपीरियंस है, ये सभी सर्टिफिकेट आपको साथ में लेकर जाने हैं। डॉक्यूमेंट है जैसे S C S T E W S P W D candidate है, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट का अक्सर जो भी है एक्सर्विसमैन डॉक्यूमेंट है। पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट में आपका जो भी फॉर्मेट है वो कंप्लीट सेंट्रल गवर्नमेंट का होना चाहिए। S C S T O B C E W S का भी आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का ही फॉर्मेट होना चाहिए, नहीं तो आपको डॉक्यूमेंट में निकाल दिया जाएगा। ये बात बिल्कुल ध्यान में रखें। ई डब्ल्यू एस का जो सर्टिफिकेट है वो आपका लेटेस्ट होना चाहिए, मिनिमम दो साल पुराना नहीं होना चाहिए। जो भी कैंडिडेट है लेटेस्ट मिनिमम एक साल का आपका होना चाहिए। और एक्स सर्विसमैन के जो भी डॉक्यूमेंट है डिस्चार्ज के वो सभी लेके जाने हैं। इसके बाद में आपके साथ दिए गए दो latest passport colour size photograph आपको लेके जानी है, जिनकी size four two four point five centimetre से लेके थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। काफ़ी कई कैंडिडेट ये होते हैं कि बहुत छोटी सी फोटोग्राफ लेके जाते हैं, बहुत छोटी, बिल्कुल छोटी सी फोटोग्राफ ले जाते हैं, तो वो, वो वहाँ पे मान्य नहीं की जाएगी। या आपकी नॉर्मल जो साइज़ दी गई है, जो भी आपकी पासपोर्ट साइज़ होती है, वही पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ में आपके लेकर जाएं। मिनिमम दो मांगी गई हैं, लेकिन आप मिनिमम पांच फोटोग्राफ अपने पास लेकर चलें। तो ये चीज़ें बहुत ही ज़रूरी हैं जो कैंडिडेट वहाँ पे फिर ढूंढते फिरते हैं कि कहाँ फोटोग्राफर है, वहाँ पे वो दुगुना पैसा तिगुना पैसा आपसे लेता है। तो ये घर से आप लेकर चलेंगे ये सभी चीज़ें, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। काफ़ी कैंडिडेट कल ही चल पड़ने वाले हैं क्योंकि काफ़ी दूर से आने वाले हैं। उसके बाद में वैलिड आपका आईडी प्रूफ लेके जाना है। वैलिड आईडी प्रूफ में Aadhaar card, PAN card, passport, driving licence या वोटर आईडी, इनमें चारों से कोई भी आपका लेकर जा सकते हैं और उसकी भी दो दो फोटोकॉपी ज़रूर लेके जाएं जो भी आपका लेके जाना है। इसी के साथ आपका blow black ball pen, black ball जो बॉल बॉल पेन है वो लेकर जाना है। और राइटिंग पैड, राइटिंग पैड आपका ऐसा होता है, आपने देखा नहीं हो तो, जिसको आपके कहीं तख्ती बोलते हैं, किसी को आप राजस्थान की भाषा में या किसी अदर भाषा में कुछ अलग-अलग नाम देते हैं।
तो बहुत सारे नाम अलग अलग होते हैं। मतलब नीचे नीचे आपको पेपर लिखने के लिए आपको ग्राउंड में बिठाया जाएगा, तो वहाँ उसको लिए लिखने के लिए आपको जो ओएमआर शीट मिलेगी उसको पेपर में क्लिक करने के लिए आपको जो नीचे जो हार्ड चीज़ जो लगानी है वो आपको तख्ती या कुछ भी जो राइटिंग पैड है उसको लेकर जाना है, जिससे आप, आप इजीली रूप से आपका जो कर सकते हैं। इसमें नो इरेजर, इरेजर मतलब जो भी आप पेन पेंसिल ले जाना चाहते हैं वो नहीं ले जाएं, इरेजर नहीं ले जाएं, कैलकुलेटर नहीं ले जाएं, ये वगैरह सभी अलाउड नहीं है। और कोई भी अदर स्टेशनरी कोई भी अलाउड नहीं है, जैसे ज्योमेट्री बॉक्स लेके चल पड़े, वहाँ पे ज्योमेट्री बॉक्स भी अलाउड नहीं है। यदि आप लेकर गए और आपको वहाँ फेंकवा दिया जाएगा और वापस नहीं मिलने वाला। तो जो भी कैंडिडेट है, वॉच है, जो भी सभी चीज़ें हैं आपकी वॉच नहीं लेके जाएं कोई भी कैंडिडेट। नॉर्मल सभी चीज़ें एक ब्लॉक दो ले जा सकते हैं आप, जैसे कि एक बंद हो गया तो दो पेन आप ज़रूर लेके जाएं साथ में, तो हो गया आपके प्रॉब्लम नहीं आएगी। दो जो भी ब्लैक बॉल पेन आप लेकर जाएं और एक राइटिंग पैड, दो ही चीज़ें आपको ले जानी है। इसके अलावा कोई भी अदर चीज़ आपको अलाउड नहीं की जाएगी, ये बिल्कुल दिमाग में फिट कर लें। जैसे कि बहुत सारे कैंडिडेट मैं देखता हूं कि वहाँ पे गेट के बाहर आपके राइट ज्योमेट्री बॉक्स पड़े रहते हैं, जो भी आपका एक पॉलीथीन आता है जिसमें स्टेशनरी डालने के लिए रखता है वो ले लेते हैं, वो वहाँ पे फेंकवा देते हैं, तो वो अंदर नहीं ले जाने देंगे। वो चीज़ें आप बिल्कुल ध्यान में रखें। इसके बाद में आपको ध्यान में देखा होने वाली सबसे बड़ी बात है, कोविड वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है। एंट्रेंस के टाइम में आप जो भी कैंडिडेट हैं वहाँ पे परमिट नहीं किया जाएगा। कोविड वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट ज़रूर लेकर जाएं, चाहे एक डोज का है या दो डोज का है, जो भी आपके पास अभी तक वे आपके पास उपलब्ध है वो सर्टिफिकेट ज़रूर लेकर जाएं। हो सकता है आपसे मांग लिया जाए, बाद में आपके प्रॉब्लम होगी तो आपको निकाला भी जा सकता है। यदि एक पॉइंट आपसे छूटा और आपसे गलती हुई तो आपकी पूरी मेहनत वहां जाने तक की पूरी बर्बाद हो जाएगी। तो ये कैंडिडेट सभी डॉक्यूमेंट और सारी फ़ोटो, जो भी पेन पेंसिल है ये जो यूज करनी है, जो पेन है जो कि ब्लैक बॉल पेन होना चाहिए और राइटिंग पैड आपके पास होना चाहिए, ये सभी चीज़ें होनी चाहिए। राइटिंग पैड ऐसा यूज करें जिसमें कुछ भी लिखा हुआ नहीं हो। काफ़ी जगह कैंडिडेट ऐसे होते हैं कि बहुत सारी चीज़ें लिखी रहती हैं उसमें राइटिंग पैड में, तो वो आपको अलाउड नहीं किया जाएगा। तो ये बीच में ध्यान में रखें ये सारी चीज़ें। या आप घर जाने से, घर चलने से पहले ये सभी चीज़ें नोट कर लें एक दिमाग में, या सभी लेते वक्त आप जो भी बैग में डाल रहे हैं तो सभी को एक बार गिनती कर लें कि मैंने सारी चीज़ें आपकी रखी हैं कि नहीं रखी हैं। तो ये सभी चीज़ें रखें। और मोबाइल आपका बैग है वो भी बाहर ही आपको जो ग्राउंड में रखवा दिया जाएगा, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी गवर्नमेंट की नहीं होने वाली है। तो आप अपने हिसाब से चलें, जो भी अपने मोबाइल है हल्का मोबाइल लेके जाएं, ज़्यादा भारी मोबाइल ले जाने की ज़रूरत नहीं है। जी कि आपका चोरी भी हुआ कुछ भी हुआ तो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी नहीं रहने वाली है। पैसे रखने हैं, वॉलेट पूरा ज़्यादा ले जाने की ज़रूरत नहीं है, पैसे नॉर्मल आप रख सकते हैं। बाकी के जो भी डॉक्यूमेंट है वो सही तरीके से रखें। बैग में चोरी हुआ या कुछ हुआ तो प्रॉब्लम आपको हो सकती है।
इसके बाद में नेक्स्ट आपकी प्रोसेस में चलने वाले हैं, जो कि कैंडिडेट काफ़ी कैंडिडेट के फॉर्म गलत हो गए और एडमिट कार्ड भी गलत आ चुका है, तो वो कैंडिडेट अपना एक एफिडेविट बना के ले जाएं कोर्ट से और एग्ज़ाम देने ले जा सकते हैं। जो भी कैंडिडेट की ऐसी प्रॉब्लम आ रही है वो अपना एफिडेविट बनवाएं और जो भी एफिडेविट के साथ कोर्ट में लिखवाएं जो भी आपकी प्रॉब्लम हो रही है, तो उसमें आपकी बाय मिस्टेक लिख सकते हैं कि बाय मिस्टेक जो भी आपका एप्लीकेशन फॉर्म भरते वक्त ऑपरेटर ने गलती कर दी और उसकी वजह से ये नाम था और ये था प्रोजेक्ट सही नाम जिसके डॉक्यूमेंट प्रस्तुत किए जा रहे हैं साथ में, तो ये एफिडेविट आप ऐसा बनवा कर और साथ में ले जाएं, एग्ज़ाम देने से नहीं रोकना जाएगा आपको। एफिडेविट ज़रूर बनवा के ले जाएं, नहीं तो एग्ज़ाम में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, एग्ज़ाम नहीं देने दिए ये भी आपको डॉक्यूमेंट में निकाला जा सकता है। तो एफिडेविट ज़रूर बना के ले जाएँ, जिसके भी नाम में, एज में किसी भी प्रकार की कोई मिस्टेक है तो वो सभी कैंडिडेट एफिडेविट अपने कोर्ट से बनवा कर ले जाएं, नहीं तो आपको एग्ज़ाम देने के लिए रोका जा सकता है। अभी आप बात करते हैं एग्ज़ाम प्रोसेस की। ये प्रोसेसिंग देख सकते हैं। पहले आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप जो कैंडिडेट सोच रहे हैं कि 16 तारीख को आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया तो 17 तारीख को आपको एग्जाम होगी, ऐसा नहीं होगा। सभी कैंडिडेट की एग्जाम एक ही दिन में करवाई जाएगी। तो मतलब आप 16 तारीख को जा रहे हैं तो 16 तारीख वाले कैंडिडेट को 17 तारीख को एग्जाम नहीं होगी, उनको ज़्यादा दिन रुकना पड़ेगा। जो भी कैंडिडेट 16 तारीख की जिनकी भी है वो कैंडिडेट दिमाग में फिट कर लें कि 16 के बाद में 17 तारीख को भी एक आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ही है, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के साथ साथ आपकी एग्जाम नहीं होने वाली है। 17 तारीख को भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, 16 को भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, तो आपकी एग्जाम हो सकती है 18 तारीख को या 19 तारीख को। तो इतने दिन तो मिनिमम रुकना ही पड़ेगा। तीन दिन का टाइम सोच के चलिए दिमाग में कि तीन दिन तो आपको रुकना ही रुकना है, चाहे सत्रह तारीख वाला हो चाहे सोलह तारीख वाला। तो सभी दोनों कैंडिडेट यदि हैं तो वो आपको तीन दिन के रुकने के हिसाब से पैसे और रहने के जो कपड़े हैं, चाहे टूथब्रश है, जो भी आपके जो भी साथ में जो रेगुलर जो चीज़ें आपको यूज़ में आती हैं, चाहे आपका टॉवल है या जो भी आपका वहाँ पे, आपको ये बता दूं कि सबसे बड़ी बात कि जो वहाँ पे आपकी सर्दी नहीं रहने वाली है तो उसके हिसाब से आप कपड़े ले जा सकते हैं। जो अपनी अपनी चादर वगैरह बिछाने के लिए आप ले जा सकते हैं, अपनी ओढ़ने के लिए ले जा सकते हैं हल्का फुल्का, और वहाँ पे सर्दी नहीं है। ये आपको बता दूं कि तीन दिन का प्रोसेस मिनिमम रहेगा, तीन दिन आपको रुकना ही पड़ेगा। फिर उसके बाद में जो भी एग्ज़ाम चाहे अट्ठारह की होगी तो उन्नीस को होगी, तो दोनों में से यदि एग्ज़ाम अट्ठारह को होती है तो उन्नीस को रिजल्ट आ जाएगा, यदि उन्नीस को एग्ज़ाम होती है तो बीस तारीख को रिजल्ट आपका जारी किया जाएगा। यदि आप पास होते हैं तो स्किल टेस्ट के लिए भी रुकना पड़ेगा। स्किल टेस्ट दो दिन भी हो सकता है, तो आप दो दिन के लिए हिसाब से मतलब आपको हो गए पाँच दिन, पाँच दिन मिनिमम आपको यदि एग्ज़ाम में पास होते हैं तो आपको रुकना ही रुकना है। तो उसके हिसाब से आपको जो भी पैसे, चद्दर, जो भी आपके टॉवल, आपके जो भी आपका इनरवेयर है वो सभी आप साथ में लेकर जाएं। रुकने की व्यवस्था आपको सरकार नहीं करेगी, खुद के हिसाब से ही करना होगा, चाहे गर्ल्स हैं चाहे बॉयज़ हैं, आपको खुद को ही ये आपके इंतज़ाम करना होगा। अभी कुछ चीज़ें आपको बता दूं कि जो कि आपके सबसे महत्वपूर्ण काम आने वाली हैं।
जो भी कैंडिडेट हैं रूम के लिए बहुत ज़्यादा परेशान हैं। रूम आपको खड़कवासला में बहुत ही कम मिलने वाले हैं। जो भी कैंडिडेट सोच रहे हैं कि मैं एनडीए के गेट के पास में ही जाके रूम ले लूँ, तो ये ऐसा संभव होना बहुत ही पॉसिबल नहीं है। मतलब आपको बता रहा हूँ कि जो कैंडिडेट अभी तक रूम बुक कर दिया आसपास के क्षेत्र में, तो वो कैंडिडेट प्रॉफिट में रहेंगे, लेकिन अभी तक आपने रूम बुक नहीं किया और वहाँ जाके रहने वाले हैं तो आपके लिए प्रॉब्लम होने वाली है, आपको बाहर भी सोना पड़ सकता है। तो आप ऐसी व्यवस्था से बचने के लिए जो भी कैंडिडेट हैं अपना रूम है वो इस एड्रेस पे ले सकते हैं। यहाँ पे आपको पूना से आपको दूरी ज़्यादा नहीं है, 9 किलोमीटर की दूरी पर आपका वरद है, ये आपका यहाँ पे, या शिवनाथ नगर है, यहाँ पे आपका इस एड्रेस पे आप रूम ले सकते हैं, जो कि बहुत ही इजीली रूप से आपको यहाँ पे रूम भी अवेलेबल हो जाएगा। और दूसरी बात, आपको एक दिन रुकने की बात नहीं है, 2-3 दिन रुकना पड़ेगा, तो आपके पास उस हिसाब से पैसे भी होने चाहिए। तो आपको खड़कवासला के पास बहुत ही महंगे रूम दिए जा रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि कैंडिडेट लेंगे ही रूम तो महंगे रूम दिए जाएंगे। तो इस एड्रेस पे वर्द या शिव शिवनाथ नगर में आप जाकर वहाँ पे आप ये देख सकते हैं एड्रेस, अपना स्क्रीनशॉट ले लें इसका। यहाँ पे आप एक सर्च करके 9 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जो कि 26 मिनट का रास्ता है, और यहाँ पे जाके आप रूम ले सकते हैं। और उससे आपकी एनडीए कितनी दूर पर है तो ये भी देख सकते हैं, 9 किलोमीटर की दूरी पर एनडीए स्थित है। तो वहाँ से आपको सुबह सुबह बस मिल जाएंगी, कोई भी दिक्कत आने जाने की प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ पे आप रुकते हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। यहाँ पे आपको सस्ते और टिकाऊ अच्छे रूम आपको उपलब्ध हो जाएंगे, जो कि 2-3 दिन रुकने के लिए आपको काम आने वाले हैं। बस का ज़्यादा किराया नहीं है, तो यहाँ पे आपके लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। यहाँ पे आप रुक सकते हैं, जो भी कैंडिडेट हैं। 9 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, आप बस भी उपलब्ध है, ट्रेन आपकी बाइक से यदि पास के हैं तो आप बाइक से अपने आप ही चले जाएंगे। तो ये चीज़ें आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली हैं। यहाँ पे आप रूम ले सकते हैं। वर्द या शिवनाथ शिवनाथ नगर है या जो कोराड़ू है, ये आप जो है वहाँ पे स्थित है, वहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये चीज़ है। यहाँ के लिए आप ये रूम अवेलेबल करवा सकते हैं। वहाँ पे नॉर्मली आपको रूम अवेलेबल हो जाएंगे और सस्ते रूम पे आप रूम अवेलेबल हो जाएंगे, क्योंकि यही ऐसी जगह है कि यहाँ पे सबसे अच्छे और सस्ते रूम मिलते हैं। बाकी की पुणे में बहुत ज़्यादा महंगा है, वहाँ पे हज़ार रुपये से नीचा तो कोई रूम ही नहीं मिलेगा। 3 दिन रहे तो 3000 रुपये मिनिमम हो गए। आप बहुत सारे कैंडिडेट एक साथ मिलकर यहाँ पे रूम ले सकते हैं और यहाँ पे रहने की कोशिश कर सकते हैं, और बस का साधन यहाँ पे मिल जाएगा तो फटाफट वहाँ पे बस पकड़ के चले जाइए। बस का भी आपको बता देता हूँ कि कहाँ से आपको क्या करना है। वहाँ पे जैसे ही स्टेशन से उतरेंगे या बस स्टैंड के पास उतरेंगे तो वहाँ पे आपको सभी बसें उपलब्ध हैं। गेट के बाहर ही आपको बस का स्टैंड मिल जाएगा, वहाँ पे उपलब्ध है। यहाँ पे आपके लोअर बस चलती हैं, जिसका आपका एक दिन का चालीस रुपये का पास बनता है, वो बनवा लीजिए और कहीं भी घूमिए, कोई दिक्कत नहीं है। अपने आधार कार्ड को साथ में ले जाइए, आधार कार्ड से आपका पास बनेगा। चालीस रुपये का पास बनवाकर आप पूरे दिन कैसे भी किसी भी बस में घूम सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। एनडीए गेट के नाम से खड़कवासला के लिए बस चलती है पुणे के लिए, उसमें चालीस रुपये का अपना आधार कार्ड का पास दिखवाकर, आधार कार्ड दिखाकर वहाँ पे आप जा सकते हैं। किसी भी ऑटो वाले के चक्कर में न पड़ें, ऑटो वाला का बहुत ज़्यादा पैसा लेगा आपको। सुबह ये बस छः बजे से ही या पाँच बजे से ही उपलब्ध हो जाती हैं, तो आपको दिक्कत नहीं आने वाली है। तो कैंडिडेट यदि उस दिन ही पहुंच रहे हैं या पहले दिन पहुंच रहे हैं तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। जो वर्द है वहां पे भी आप जा सकते हैं इस बस से, और एनडीए गेट के नाम से ये बस चलती है। और यहाँ पे चालीस रुपये का पास बनवाकर पूरे दिन आप कैसे भी किसी भी बस में इसकी आप में घूम सकते हैं। वो पास सभी बस में अवेलेबल होगा। दो प्रकार की बस चलती हैं, दो आपके, तो आप एक बस का किसी का भी पास बनवाकर उस वाली बस में कहीं भी घूम सकते हैं। तो ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। किसी भी ऑटो वाले के चक्कर में न पड़ें, चालीस रुपये का पास बनवाएं, अपना आधार कार्ड दिखाएं और पूरे दिन कैसे भी घूमें। तो ये आपके बस के लिए सुविधा बताई है। तो कैंडिडेट के लिए महत्वपूर्ण सारी सारी जानकारियाँ आपको दी गई हैं, तो ये आपको बहुत ही काम आने वाली हैं। बाकी की आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ, सबसे पहले वीडियो में बताए थे कि मैं question paper आपको पहले ही टेलीग्राम ग्रुप पर उपलब्ध है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखा दूँ कहाँ से आपको उपलब्ध होंगी। टेलीग्राम ग्रुप है, इसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे question paper आपको मिल जाएंगे जो कि आपको देख सकते हैं। यहाँ पे आप पूरी सीरीज भी डाउनलोड कर रखी है और दो नवंबर की डेट में आप देखेंगे तो बहुत सारे question paper आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप पूरे question paper और सभी चीज़ें चेक कर सकते हैं।